Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों मैं shaheen hasan आपकी दोस्त आपके लिए लेकर आई हूँ इस वक्त बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो। जहाँ दोस्तों हर वीडियो मैं कहती हूँ इंपॉर्टेंट इसलिए होता है कि कुछ ना कुछ हमें ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलती है। देखिए सभी यूट्यूबर्स अच्छे अच्छे वीडियोस बना रहे हैं, आपको अच्छी सारी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, फिर भी हमारे founders के इतने सारे सवाल हमारे पास आते हैं। तो बात करेंगे इस वीडियो में आपके सभी क्वेश्चन के आंसर यहाँ पर मिलने वाले हैं आपको, तो वीडियो में आखिर तक बने रहिए। दोस्तों मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। सो फ्रेंड्स, आप सबको पता है कल था वेनसडे और वेनसडे रहता है हमारा onpassive 360 और हमारा टीम चैंपियन में सोर्स बिहाइंड the force के थ्रू क्वेश्चन आंसर सेशन। तो आपने देखा कि onpassive 360 के अपडेट्स हमने आपको सुबह के वीडियो में दिए। अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपके सभी सवालों के बारे में बात करने वाले हैं, तो वीडियो में ज़रूर आखिर तक बने रहिए क्योंकि जो सवालों के जवाब हमें दिए गुरस्मिंदर सर ने, तो आप लोगों को ज़रूर ध्यान से सुनना है। मैं समझ सकती हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग क्या होता है टीम चैंपियन का वेबिनार नहीं सुन पाते, बहुत लंबा हो जाता है, डेढ़ दो घंटे का। तो यहाँ पर आपको ब्रीफ में हम मेन मेन क्वेश्चन पे यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों आप सभी founders को कॉन्ग्रेचुलेशन है कि आप सब में इतने ज़्यादा पेशेंस हैं, आप लोग इतनी मतलब फ्रस्ट्रेशन होने के बाद भी आप पेशेंस बनाए हुए हैं और लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं किसी ना किसी प्लेटफॉर्म पर, और नहीं जुड़े हुए तो दोस्तों जुड़ जाइए ताकि आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन रेगुलर मिलती रहे और आपके सभी डाउट जो हैं वो क्लियर हो जाए। जैसे कि दोस्तों अभी सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहा है हम लोगों के पास, जो कि हो रहा है कि बहुत सारे लोगों का आईडी एक्टिवेशन के टाइम पैसा तो कट रहा है लेकिन आईडी एक्टिवेट नहीं हो पा रही है और उसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा टेंशन में है कि हमारा पैसा कट गया, अब हम क्या करें। कुछ लोगों ने जो कार्ड से पेमेंट किया था उनका पैसा कट गया, तो उनके लिए एक गूगल शीट तैयार की गई थी जो कि आपको हमारे पता है ओ फाउंडर डॉट नेट में थी, martydegarmo और क्रिस सर के थ्रू। उस शीट को भरने के बाद दोस्तों काफ़ी लोगों का जो फीडबैक आया है वो ये आया है कि उनकी आईडी एक्टिवेट हो गई है। तो अभी आप लोगों को बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। आपका अगर पैसा कट गया है तो डेफिनेटली आपके ऊपर वहाँ पर काम किया जा रहा है, सबको पता है, कंपनी को पता है कितने लोगों ने टच किया है वहाँ पर पेमेंट करने के लिए और पैसा कट चुका है, वो भी कंपनी को पता है। पैसा आपके और कंपनी के बीच में है, कहाँ पर है, जो पेमेंट प्रोसेसर है उनके पास है। जैसे ही अगर हमारा पिछला क्लियर होगा उसके बाद आपकी आईडी भी एक्टिवेट हो जाएंगी। और दोस्तों इसलिए यहाँ पर ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि ये प्रोसेस है, एक तरह से प्रोसेस जो है वो पूरी तरह से काम कर रहा है। सिस्टम को भी आपको पता है स्लो किया गया है, वॉल्यूम धीरे धीरे करके बढ़ाया जा रहा है ताकि किसी भी हमारे फाउंडर को किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम ना आए। तो पैसा कट गया है, प्रोसेसर के पास है, तो आप लोगों को घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। कंपनी को पता है, लीडर्स को पता है कि आपने वहाँ पर ट्राई किया है। सो डेफिनेटली दोस्तों आप लोगों की आईडी भी वहाँ के थ्रू एक्टिवेट हो जाएंगे। अभी एक सवाल ये आ रहा है कि मतलब लोगों ने आईडीज़ तो एक्टिवेट कर दी हैं लेकिन उनका कमीशन उनको नज़र नहीं आ रहा है, मतलब कि आईडी का जो 35 सेकेंड उनका जो भी कमीशन रहा होगा 35 पॉइंट समथिंग, तो वो डॉलर्स उनको अपने डायरेक्ट में नज़र नहीं आ रहे हैं, अपने कमीशन में नज़र नहीं आ रहा है। तो कोई बात नहीं दोस्तों, उसके लिए भी पैनिक नहीं होना है क्योंकि सिस्टम पे काम हो रहा है, आज नहीं तो कल आ जाएगा। आपने सपोर्ट को मेल डाल दिया है तो आपको डेफिनेटली वहाँ से रिप्लाई ये आया है कि आपको दे दिया गया है, लेकिन अभी तक आपको शो नहीं हो रहा है। कोई बात नहीं है क्योंकि ऑलरेडी आप सप्लाई सपोर्ट में डाल चुके हैं, दोबारा से आप एक बार मेल डाल दीजिए कि हमें अभी तक रिसीव नहीं हुआ है। सो आप अपने अपने वॉलेट का स्क्रीनशॉट भी ज़रूर डालिएगा, जिससे कि वहाँ पर भी एक इन्फॉर्मेशन पहुँच जाए कि इस कैंडिडेट का यानी कि जो भी आपके एफिलिएट हैं उनका अभी तक आपको जो है कमीशन रिसीव नहीं हुआ है। एक क्वेश्चन मेरे पास आ रहा था कि मैडम आईडी एक्टिवेशन कब से शुरू होगा, कार्ड पेमेंट कब से हम कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको पता है कि कार्ड पेमेंट कंटिन्यू चल रही है। अभी जब से हमारा न्यू पेमेंट प्रोसेसर आया है, काफ़ी कुछ चीज़ें हैं वो प्रॉपर वे में काम कर रही हैं। कुछ लोगों का आईडी एक्टिवेशन नहीं भी हो पा रहा है तो उन्हें घबराना नहीं है। अभी देखिए रेगुलर आईडीज हो रही हैं, आपको एक दिन में एक कार्ड से दो ही आईडी करनी है। जैसे कि अभी मेरे पास जो है एक दो एक आध एक आध आईडी का कमीशन आता रहता है, तो उसमें भी मतलब इससे पता चल रहा है कि प्रोसेसर सही तरह से काम कर रहा है। अब किसी का हो रहा है किसी का नहीं हो रहा, वो एक अलग बात है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, आप सभी इसको बहुत ध्यान से सुन लें। अपनी आईडी को एक्टिवेट कराने के लिए आपको किसी का कोई पैसा नहीं देना है, किसी भी लीडर को, किसी भी ब्लेसर को, किसी मैं ही बोलूँ आपको कि आप मुझे पैसा भेज दीजिए, अब तो आपको नहीं भेजना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ऐसा कंप्लेन आ रहा है कि उन्होंने पैसा लिया और आईडी एक्टिवेट नहीं की है। तो I think वो सारी क्या है वो एग्जैक्टली आप लोगों ने शायद सुन ही लिया होगा सेशन में, लेकिन मैं नहीं कहूँगी क्योंकि लोग अपनी आईडी का पैसा इधर उधर किसी को भी दें। मेरा मानना सिर्फ इतना है कि अपनी आईडी आप अपने फ़ोन से एक्टिवेट कीजिए। ये बात मैंने पहले भी कही थी कि अपनी आईडी का आईडी पासवर्ड भी आप किसी को मत दीजिए कि उनके पास वो कल को आपका क्या मिसयूज़ करें, कुछ नहीं कह सकते। हाँ ये ज़रूर है कि अगर आप किसी और के, फॉर एग्जांपल आपको मेरे कार्ड से पेमेंट करनी है, मेरे पास क्रेडिट कार्ड है या डेबिट कार्ड है, मेरे कार्ड से करनी है, तो आपको मैं बताती जाऊंगी, आप डालते जाइए, ओटीपी आएगा, मैं आपको बताऊंगी, आप वो डालिए, आपकी पेमेंट हो जाए, आप मुझे उतना पैसा ट्रांसफ़र कर दीजिए। और उसमें क्रेडिट कार्ड में मैं आपको बता दूं कुछ पैसा एक्स्ट्रा भी लग रहा है, जैसे कि अगर मान लीजिए आठ हज़ार सॉरी नौ हज़ार एक सौ की आईडी हो रही है तो उसमें करीब चार सौ पाँच सौ रुपये जो बिल आता है तो उसमें लग कर आता है, तो वो आपको देने पड़ेंगे किसी से भी अगर आप अपनी आईडी कराते हैं तो उनका जब बिल आएगा या तो आप बिल का स्क्रीनशॉट मंगा लीजिए या फिर आप उन्हें उसी टाइम भी दे सकते हैं। क्योंकि मैंने काफ़ी सारी अपनी आईडीज़ करी हैं तो मेरे पास पर आईडी का करीब करीब चार सौ पचहत्तर, चार सौ अस्सी किसी कार्ड से ऐसे ऐसे आया है, तो वो आपको देना पड़ेगा। और देना भी कब है दोस्तों, जब आपकी आईडी एक्टिवेट हो जाए, उससे पहले आपको किसी को कोई पैसा नहीं देना कि मेरी आईडी एक्टिवेट कर दो। ओ my God, ये एक सवाल बार बार आ रहा है कि विड्रॉल कब आएगा, जो हम लोगों ने विड्रॉल लगा रखा है वो कब आएगा। सुबह की वीडियो में भी बताया था दोस्तों, एक बार फिर से बता देते हैं कि जितने भी लोगों ने अभी लास्ट मिस्टर ऐश का जो वेबिनार आया था ONPASSIve 360 में जब वो आए थे तो उन्होंने ये अपडेट दिया था। तो पहली बात तो ये है, आप लोग अपडेट को बहुत ध्यान से सुना कीजिए, नहीं सुन पाते अगर आप उस वक्त तो उसके बाद हमारे बैक ऑफिस में ऐश सर की समरी ज़रूर आती है, आप उसको पढ़िए, उसमें उन्होंने क्या अपडेट दिया है। उन्होंने उसमें बताया भी था कि इसके ऊपर काम चल रहा है और जो ये हॉलीडे सीज़न आ रहा है, यानी कि जो हमारा एंड ऑफ दिसंबर आ रहा है, यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जो हमारा क्रिसमस स्टार्ट होगा, तो वो हॉलीडे सीज़न है बेसिकली। तो एंड ऑफ दिसंबर से पहले पहले ये पेमेंट आप लोगों को जो विड्रॉल लगा हुआ है वो आप लोगों को मिल जाएगा, क्योंकि उसके ऊपर पूरी तरह से काम किया जा रहा है। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहा है दोस्तों हमारे पास, वो ये है कि हमारे पास कस्टमर केयर सर्विस क्यों नहीं है अभी तक हमारे पास। तो दोस्तों आपको पता है अभी तक हम लोग जो अपने सपोर्ट में मेल डाल रहे हैं, लेकिन आपको अगर याद हो मिस्टर ऐश ने ये भी कहा था कि हमारा बेस्ट कस्टमर सर्विस होगा इन फ्यूचर, कि दुनिया का सबसे बेस्ट होगा।
जहाँ पर कि आप वीडियो जो है कॉल करके भी उनको जो है अपनी प्रॉब्लम बता सकते हैं। कहीं आपको स्क्रीन पे कुछ शेयर करना है, आप उनको वो भी दिखा सकते हैं कि ये मेरा स्क्रीन है, यहाँ पर ये मुझे इशू आ रहा है, यहाँ पर मुझे क्या करना चाहिए। तो आने वाले टाइम में डेफिनेटली हमारे पास जो है बेस्ट कस्टमर सर्विस ज़रूर होगा। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, किसी का हमारे फाउंडर का फ़ोन डैमेज हो गया है तो उनको अपना आईडी पासवर्ड यानी कि जीमेल का पासवर्ड जो है वो मालूम नहीं है, तो अगर वो विड्रॉ लगाते हैं तो ओटीपी का इशू आ रहा है, अब वो क्या करें। तो दोस्तों देखिए ये चीज़ हमने सुबह भी बात करी कि हमें जो है अपनी सारी डिटेल्स लिख करके रखनी, लिख करके कहीं सेफ जगह पर रखनी है। उसके अलावा उनका कहना यह है कि हमारा oes चल रहा है, ओ फाउंडर चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, लेकिन विड्रॉ के टाइम तो अभी gursminder सर ने यही कहा कि आप थोड़ा सा वेट कीजिए, जब आपको कमीशन आएगा और आप विड्रॉ लगाएंगे तब देखते हैं उस कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं, कोई ना कोई आ, मतलब सोल्यूशन निकलेगा यहाँ पर भी कि अगर कुछ ऐसा हो गया, आपका फ़ोन डैमेज हो रहा है या कोई बिल्कुल मतलब ऐसे केसेस जो कि बिल्कुल अब कुछ हो ही नहीं सकता, क्योंकि आने वाले टाइम में मे बी पॉसिबल कि आपको जीमेल की ज़रूरत ही ना पड़े। जैसे कि बताया जा रहा है कि अभी आने वाले टाइम में आप सिर्फ और सिर्फ omail से ही काम करेंगे, तो हमें अपना सिर्फ omail ही का ही आईडी और पासवर्ड प्रॉपर वे में याद रखना है। कहीं लिख के रख लीजिए, अपने बच्चों को बता के रखिए कि ये मेरा आईडी पासवर्ड है, ताकि आप मिस ना कर जाएँ उस चीज़ को। ओके, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए ज़ीरो टीम को भी ज़ीरो नहीं समझना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर हमारी एक फाउंडर हैं, उन्होंने अपनी, वो हैं तो ज़ीरो टीम, लेकिन उन्होंने अपना यूज़र जो है वो काफ़ी एफिलिएट वो लेकर के आ गई हैं अपने लिंक के थ्रू, काफ़ी सारे हमारे यूज़र्स लेकर के आ गई हैं। और उनका पूछना यह है कि भाई यूज़र्स को भी क्या अभी हमारे ट्रैफिक मिलेगा स्टार्टिंग फेज में, यानी कि फर्स्ट टाइम में जो ये ट्रैफिक हमें डिस्ट्रीब्यूट होगा, टारगेटेड ट्रैफिक, तो उसमें क्या ट्रैफिक उन्हें मिलेगा जो हमारे यूज़र्स हैं। तो सवाल ये है कि यूज़र्स को मिलेगा पहले या founders को मिलेगा। तो देखिए दोस्तों जो फाउंडर हैं वो founders हैं, उनकी एक अलग वैल्यू, यानी कि आपकी एक अलग वैल्यू है, तो आपको प्रायोरिटी ज़्यादा दी जाएगी। तो फर्स्ट साइकिल में जो हमारा जो ट्रैफिक डिस्ट्रीब्यूट होगा वो सिर्फ और सिर्फ हमारे founders को मिलेगा। होल्डिंग टैंक के रिगार्डिंग भी क्वेश्चन आया कि होल्डिंग टैंक से में, में जो यूज़र्स है वो किसको मिलने वाले हैं, वो भी दोस्तों वो फर्स्ट राउंड का जो भी आपको मिलेगा वो सिर्फ पहले founders को मिलेगा। लेकिन आप यहाँ पर जो भी यूज़र्स को लेकर के आ रहे हैं, मेरा सभी से रिक्वेस्ट है कि उनको एजुकेट कीजिए, उनको वेबिनार्स में लेकर के आइए, उनको पता होना चाहिए, उनको वेबसाइट विजिट कराइए कि वेबसाइट में अबाउट अस यानी कि कंपनी के बारे में वो देखें कि कंपनी क्या है, कैसे है, क्या काम कर रही है, किस तरह से कंपनी का विज़न है, किस तरह से उसका मिशन है, कैसे कंपनी जो है हमको founders देगी, सॉरी हमको कैसे यूज़र्स देगी। तो ये सारी चीज़ें आपके जो यूज़र आ रहे हैं उनको पता होना चाहिए। अगर वो एक आईडी को अपनी एक्टिवेट कर रहे हैं बीस हज़ार पच्चीस हज़ार रुपये लगा के, तो उनको सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। जब आप उनको एजुकेट करेंगे तभी दोस्तों उनको चीज़ें समझ में आएंगी। अगर आप नहीं करेंगे तो वो ऐसे ही परेशान होते रहेंगे कि हमें कब मिलेगा, यूज़, हम यूज़र्स हमें कब मिलेंगे, हमारा क्या फ़ायदा है, हम यहाँ पर क्यों आए, हमें देखिए देखो आना तो दोस्तों यहाँ पर सबको है, कुछ को आप लाएंगे, कुछ को मैं लाऊंगी, कुछ को कोई लाएगा, किसी को कोई लाएगा, लेकिन सब लोग यहाँ पर आएंगे। लेकिन आप लोगों को उनको सब कुछ सिखाना है, सब कुछ बताना है, झूठ बोल के किसी को नहीं लाना है। रातों रात अमीर बन जाओगे ऐसा कभी नहीं होता। आपको पूरी मेहनत करनी पड़ेगी, उनको भी अपना डेडिकेशन दिखाना पड़ेगा। जब आप एक बिजनेस में आ रहे हैं, उनको बताइए कि आप एक बड़े बिजनेस में आ रहे हैं। दस बीस हज़ार रुपये के अंदर अगर आप एक अच्छा बिजनेस स्टार्ट करने जा रहे हैं तो ये बहुत बड़ी बात है और यहाँ से आप बहुत बड़ा अचीवमेंट भी कर सकते हैं। मतलब कि आप उनको ये भी बता सकते हैं, आप देखिए दो बीस हज़ार में या बीस हज़ार में एक बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, जिससे कि आपको वहाँ पर आपका डोमेन भी नाम, आपका डोमेन नेम भी मिलेगा। और स्टार्ट करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको इन होना पड़ेगा। इन मतलब आप एज अ यूज़र तो आ गए, लेकिन आपको यहाँ पर चीज़ों को सीखना पड़ेगा। आपके लिए यहाँ पर मार्केटिंग की जा रही है, आपके लिए यहाँ पर सब कुछ किया जा रहा है, मतलब उनको भी दोस्तों वैल्यू मिलेगी। आप ये बात समझिए। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम अपने यूज़र्स को बता करके उनको यहाँ लेकर के आना है। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जीमेल ब्लॉक हो गई है, क्या करें? चार नवंबर को जो है नीरज सर को एक डिटेल भेजी थी। तो दोस्तों ये भी है कि जिन लोगों की डिटेल पहले आ चुकी है और मिस्टर ऐश के पास जा चुकी है, उन लोगों की ईमेल ही चेंज होगी। उसके अलावा अभी कोई भी ईमेल चेंज नहीं होगी। दिसंबर का मंथ है, आप लोग अपनी आईडी को यानी कि जीमेल के आईडी पासवर्ड को एक्टिव कर लीजिए जीमेल को, ताकि आपको भी कोई प्रॉब्लम ना आए। क्योंकि गूगल ने क्या किया, गूगल ने बोला वो अपना सारा का सारा जो यूजलेस डाटा है, जो बेगोज डाटा है, जो कि कोई यूज़ नहीं कर रहा, दो साल से जो आईडीज ओपन भी नहीं हुई है, उनको वो डिलीट कर देगा। तो प्लीज़ अभी भी आपके पास टाइम है, अभी वो सारा प्रोसेस चल रहा है, तो आप लोग अपनी आईडी से एक एक मेल ही कर लीजिए, कहीं उसको रजिस्टर कर दीजिए, ताकि आपको किसी भी मतलब जैसे अमेज़न पे या फेसबुक पे मैं कहती हूँ कि बार बार ये वाली बात अमेज़न इसलिए बोलती हूँ कि हर कोई शॉपिंग करता है, तो अमेज़न पे ही आप उसका रजिस्ट्रेशन कर दीजिए, वहाँ पर एक दो साइट पर विजिट कर लीजिए, तो आपकी आईडी एक्टिवेट रहेगी। तो नई आईडी कोई भी हमारी जो है अभी चेंज नहीं होगी। ओके, अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करते हैं दोस्तों। हमारे बहुत सारे founders का पैसा तो कट रहा है, आईडी एक्टिवेट नहीं हुई है, उनको लग रहा है कि पैसा कट गया, हमारी आईडी एक्टिवेट नहीं हुई है, तो अब हम क्या करें। तो दोस्तों आप लोग एक काम और कर सकते हैं, आप बैंक में जा कर के मर्चेंट पेमेंट आपको जो है रिटर्न फॉर्म भरना पड़ेगा। वहाँ पर जा कर के उनको बोलना है आप हमें ये फॉर्म दीजिए, हमारा पैसा जो है हमें रिटर्न मंगाना है, क्योंकि कंपनी में हमारा पैसा नहीं पहुंचा है। तो वो फॉर्म आप भर के भी अपना पैसा वापस मंगा सकते हैं। जिन लोगों का मान लीजिए किसी का डबल कट गया, कल जो एक मेरे पास कॉल आया था उन्होंने बोला हमारा पैसा जो है सत्रह हज़ार कट गया, तो कैसे कट गया अब वो उनको पता है, किसी का बाईस हज़ार कट गया, तो आप लोग वहाँ से जा करके वो फॉर्म भर के मर्चेंट रिफंड फॉर्म बैंक में जा करके आपको भरना है, जिससे कि आपका जो पैसा गया हुआ है वो आपके वापस आ जाएगा। और उसका फ़ायदा ये होगा कि जो भी ये करीब करीब एक सौ बीस दिन या पच्चीस दिन में आपका वो पैसा वापस आ जाएगा। और ये दोस्तों ऐसा इसलिए हो जाता है, कई बार पैसा कट जाता है, वो कम आपके बैंक में वापस आता आ जाता है, लेकिन वो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन है, इसीलिए वो पैसा रुक जाता है, आपको शो नहीं होता। तो जब आप जाके बैंक में बात करेंगे तो डेफिनेटली वो पैसा आपके अकाउंट में वापस आ जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसके ऊपर ध्यान दीजिए। जिन लोगों को भी ऐसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो वो लोग इस फॉर्म को भर के अपना पैसा रिफंड मंगा सकते हैं। Okay, so thank you so much. ये इंपॉर्टेंट अपडेट थे, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आपके, जिनका जवाब यहाँ पर देना बहुत ज़रूरी था। तो दोस्तों लगातार अपडेट्स के लिए चैनल पर बने रहिए, इकोसिस्टम और बैक ऑफिस को बार बार विजिट कीजिए ताकि आपके जो है वहाँ पर एक कहते हैं ना आपको सारी की सारी नॉलेज होती रहे, लगातार पता चलता रहेगा आपको कि अपडेट्स क्या आ रहे हैं क्या नहीं, और मेरे चैनल पर भी बने रहें। तो thank you so much, bye bye, take care.